तो Brahma Sutra के द्वितीय अध्याय में पहले पाद ग्यारहवां सूत्र तक हमने किया था। जैसा कि जो संदर्भ चल रहा है, कॉन्टेक्स्ट, किसी भी कार्य का मतलब सृष्टि का कोई कारण है या नहीं है, उपादान कारण अगर है तो प्रकृति या ब्रह्म में से कौन सा है। जो रेफरेंसेस मिलता है कि सृष्टि से पहले असत था, नॉन एग्जिस्टेंस से ही दुनिया बना है, तो इन सब चीजों पर स्टेप बाय स्टेप डिस्कशन चल रहा है। पिछले बार एक जो हमने कंक्लूड किया था कि तर्क के बेस पर चीजों की पूरी तरह सिद्धि नहीं होती है। केवल जो तर्क है, आर्गुमेंट है, वो तो कभी रियलिटी को डिस्क्राइब नहीं करते हैं। हाँ, कोई भी तर्क तभी तक दोष रहित होता है, निर्दोष होता है, जब वो शास्त्र प्रमाणों के साथ बताया जाए, कोई रेफरेंस के साथ बताया जाए, तब होता है। यहां तक हम थे। आज जो बारहवां सूत्र करेंगे, एतेन शिष्टा परिग्रहा अपि व्याख्याताः। एतेन बाय this, इसके द्वारा, अर्थात पहले जो हमने सात आठ सूत्रों की चर्चा की, उन सूत्रों के माध्यम से शिष्टों के द्वारा जो भी ग्रहणीय नहीं है, जो भी सिद्धांत विचार, उन सब की व्याख्यान या एक्सप्लेनेशन कर दिया गया। इंग्लिश में बोले, by these arguments we have explained all these things which are not accepted to shishtas. शिष्ट कौन है? शिष्ट आप कह सकते हैं जो जो अथॉरिटी है, किसी भी टॉपिक का जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसको शिष्ट कहते हैं। पिछले बार जो हम आप्त व्यक्तियों की बात कर रहे थे, आप्त वचन को शब्द प्रमाण कहते हैं। आप्त मतलब जिसका मन वचन कर्म से सत्यता है, द ऑनेस्टी है, जो चीजों को एज it is जानता है, एज it is बोलता है, उसको आप्त कहते हैं। पर शिष्ट का डेफिनेशन, जैसे हमारे यहाँ व्याकरण के महाभाष्य के ऑथर महर्षि पतंजलि शिष्ट को डिफाइन करते हैं, एतस्मिन्नार्यावर्ते निवासे ये ब्राह्मणः कुंभिधान्या अलोलुपा अगृह्यमाण कारणः किंचिदंतरेण कस्याश्चिद विद्यायाः पारंगता तत्र भवन्तः शिष्टः। ये पाणिनि सूत्र छह तीन एक सौ नौ को व्याख्या करते हुए, अर्थात अष्टाध्यायी के छह तीन एक सौ नौ को व्याख्या करते हुए महर्षि पतंजलि अपने महाभाष्य में शिष्ट को डिफाइन करते हैं।
जो इस आर्यवर्त में निवास करने वाले, मतलब उस समय की जो जिसको आप भारत कहते हैं, जो ब्राह्मण मतलब विद्वान, कैसे? कुंभी धान्य, जिनके घर में धान्य या अनाज या ग्रेन घड़े के बराबर, एक छोटे से घड़े में जितना आ सकता है उतना ही होता है, उससे ज्यादा नहीं। अलोलुपा, जो लालच नहीं करते हैं। अगृह्यमाण कारण, जो भी उनकी साधनाएं हैं, तपस्याएं हैं, वो कुछ प्रूफ करने के लिए या पब्लिक की अप्रिसिएशन पाने के लिए या कुछ दिखाने के लिए नहीं, अपितु आत्म संतोष के लिए साधना करते हैं। कस्याश्चित विद्यायाः पारंगता, किसी एक विद्या में जो निपुण है, किसी एक शास्त्र के ज्ञान ज्ञान में जो एक्सपर्ट हैं, और वो एक्सपर्टीज उनको कैसा आया? किताबों को, ग्रंथों को पढ़ के समझ के नहीं, अपितु गुरु से अध्ययन करके और अपने आध्यात्मिक साधना के बल पर रियलाइज करके जो ज्ञान उनको प्राप्त हुआ, ऐसे ज्ञानी पारंगत कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होते हैं, उनको शिष्ट कहा जाता है। जैसे कि मनु, व्यास, कणाद, याज्ञवल्क्य, आपके पतंजलि, गौतम, इस तरह के जो ऑथर्स हैं, कॉम्पिटेंट ऑथर ऑथर्स हैं, वो उनको शिष्ट कहा जाता है। पहले भी हमने बात की है अनेक प्रकार में, ब्राह्मण का एक एडजेक्टिव होता है, इवन आगे जाकर भी धर्मशास्त्रों में भी, अस्ति कश्चित् दरिद्रो ब्राह्मण। आप ज्ञानी हैं और आप धनी हैं, ये साथ नहीं चल सकता, मतलब प्राचीन काल में, क्योंकि धनी है मतलब आप धन के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, एफर्ट्स कर रहे हैं मतलब उसके लिए टाइम दे रहे हैं, और ज्ञान के लिए जितना समय चाहिए वो कितना भी समय ज्ञान के लिए दो वो कम है। ध्यान रखिए, ज्ञान एक ऐसा फील्ड है, नॉलेज एक ऐसा फील्ड है, आप कितना भी टाइम दो कम है। अगर आपका फोकस, अगर आप धनी हैं, आपके पास अच्छा घर है, खाने पीने की काफी सामान है, इसका मतलब आप धन कमाने में काफी एफर्ट्स करते हैं। अगर आप रोज तीन घंटे भी, चार घंटे भी अगर आप धन कमाने में लगाते हैं, वो चार घंटे आप विद्या कमाने में कम हो जाता है। तो आपका ज्ञान परफेक्ट नहीं हो सकता। आप ज्ञान कमाने के मामले में लेजी हैं, लेस एफर्ट्स करते हैं। <laughs> इसीलिए यहां एक शब्द दिया कुंभी धान्य। आपके घर में इतना अनाज हो कि मैक्सिमम एक छोटे से घड़े में आ जाए।
है ना। और सन्यासियों के लिए, योगियों के लिए भी आता है कि सुबह क्या खाएं शाम को ना मिले, शाम को क्या खाएं सुबह ना मिले, मतलब मिनिमम परिग्रह हो। पतंजलि योग दर्शन में इसको अपरिग्रह कहा कि जितनी एसेंशियल है, इनएविटेबल जरूरत है, जितना नीड है, वो नीड भी, नीड आप अपने ढंग से डेफिनेशन कर देंगे, जितनी एसेंशियल है उससे ज्यादा इकट्ठा ना करना, ये प्रिलिमिनरी स्टेप है स्पिरिचुअल पाथ में जाने के लिए, अपरिग्रह, बहुत सारे और चीजों के साथ। दूसरा, लालच ना हो। लालच होने पर विद्या कम होगी क्योंकि आप बाकी चीजों में ज्यादा एफर्ट्स डालेंगे। और तीसरा, आपकी जो साधना है वो किसी अप्रिसिएशन या सोशल रिकमेंडे सोशल रिकॉग्नाइजेशन पाने के लिए नहीं, या कोई धन संपत्ति पाने के लिए, या लोग आपको रेस्पेक्ट करें इसीलिए नहीं, अपितु तो आत्म संतोष के लिए, अपनी सेल्फ प्लेजर के लिए या सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए आप जो भी करते हैं इसके लिए करते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं और किसी एक शास्त्र में कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होते हैं, उनको शिष्ट कहते हैं। इसी तरह मनुस्मृति में आता है, धर्मेणाधिगतो यैस्तु वेद सपरिबृंहणः ते शिष्टा ब्राह्मणा ज्ञेया श्रुति प्रत्यक्ष हेतवः। मनुस्मृति के बारहवें अध्याय के एक सौ नौ श्लोक है, बारह एक सौ नौ। इसका अर्थ होता है जो लोग ब्रह्मचर्य आदि, आदि मतलब जो दूसरे यम नियम आदि, उनको पालन करते हुए वेदों के अंग प्रत्यंगों के साथ, अंग प्रत्यंग जैसे छह अंग है, वेदांग कहते हैं, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, ज्योतिष, छंद। उपांग छह दर्शन शास्त्र हैं, न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा, वेदांत, इनको उपांग कहते हैं। और जो दूसरे सब्सिडियरी लिटरेचर हैं उनके साथ वेदों के अर्थों को ठीक ठीक समझा हुआ व्यक्ति या विद्वान या ब्राह्मण, ब्राह्मण शब्द है, उसी को शिष्ट कहा जाता है। वैसे शिष्ट का जो जनरल अगर आप ट्रांसलेशन करें, शिष्ट का मतलब होगा सिविलाइज्ड पर्सन। जब हम आप कहते हैं ना ये बहुत मैनर कल्चर्ड पर्सन जिसको आप कहते हैं, this is a person of culture. आम भाषा में संस्कृत में हम इसको शिष्ट कहते हैं। पर प्राचीन काल में शिष्ट जिस अर्थ में यूज होता था वो ऐसा अथॉरिटी जिसमें कहीं किसी एंगल से आप नहीं कह सकते हो कि इसकी ज्ञान में कोई कोई त्रुटि हो, कोई गलती होने की पॉसिबिलिटी हो, तो वो उसको शिष्ट कहा जाता था। चलिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है।
तो शिष्ट लोगों के द्वारा जिन जिन सिद्धांतों को नकारा जा, जा, जा सकता है या एक्सेप्टेबल नहीं है शिष्ट लोगों के लिए अपरिग्रह, उन सब चीजों का हमने इन सूत्रों के द्वारा व्याख्यान कर दिया। वो कौन से कौन से थ्योरीज है जो शिष्टों को इस टॉपिक में, इस कॉन्टेक्स्ट में एक्सेप्टेबल नहीं है? जैसे केवल चेतन कारणवाद, अर्थात संसार का कारण केवल चेतन है, only consciousness is the cause of the universe. Only आने पर वो एफिशिएंट मटेरियल सब हो जाता है। दूसरा केवल अचेतनवाद, those who believe the uni the cause of the universe is only unconscious thing, that is prakriti, अचेतनवाद। And the third one is asatwada, means those who believe the universe is coming out of nothing, non-causal origination है, अर्थात संसार किसी मूल कारण से बना नहीं है। ये जो तीन तरह के सिद्धांत है, हमारी जो पिछले सूत्रों के द्वारा उन तीन तरहों के वादों की व्याख्या का खंडन की व्याख्या हो गई। ये सब चीजें जो किसी भी शिष्ट व्यक्ति के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, अर्थात वैदिक परंपरा में ज्ञानी लोगों के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, वो व्याख्या हो गई। अगला लेते हैं, भोक्त्रापत्तेरविभागश्चेत स्याल्लोकवत्। इस सूत्र का अर्थ तब तक नहीं समझ पाएंगे जब तक मैं आपको उसकी बैकग्राउंड न बताऊं। यहाँ शिष्य के तीन तरह के क्वेश्चंस है। जब ये प्रूफ हुआ कि प्रकृति संसार का उपादान कारण है और वो प्रकृति जो ब्रह्म प्रेरित हो, the, the primordial matter which is motivated by the Brahma, ऐसा प्रकृति संसार का कारण है, अर्थात ब्रह्म जो है वो निमित्त कारण है, एफिशिएंट कॉज है, और प्रकृति जो है वो मटेरियल कॉज है। ये बात सिद्ध होने पर शिष्य की तीन आशंकाएं और वो भी शास्त्रों के बेस पर। शिष्य की पहली आशंका है, ये जो शास्त्रों में कहीं कहीं आता है, जैसे तैत्तिरीय उपनिषद में तत्सृष्ट्वा तदेव अनुप्राविशत, परमात्मा ने संसार को सृष्टि करके उसी के अंदर प्रवेश कर गया, तैत्तिरीय उपनिषद दो छह। इसी तरह छांदोग्य उपनिषद छह तीन दो में आता है, सेयम देवता ऐक्षता, उस देवता परमात्मा ने सोचा, हंता हम इमा तीसरा देवता, मैं इन तीन देवता मतलब तीन ओरिजिन जो है संसार का, उनको मैं ब्रेक करूं, हंता मतलब हत्या करूं, मतलब ब्रेक करूं, तोड़ूं।
अनेन जीवेन आत्मना अनुप्रविश्य, और वो उस जीव के द्वारा इसके अंदर प्रवेश करके नाम रूपे व्याकरवाणी थी, इनके नाम और रूप दूं। यहाँ जो इसकी कंफ्लिक्ट एरिया है, शिष्य पूछता है परमात्मा खुद संसार को खुद से बना के उसके अंदर प्रवेश कर गया। अगर परमात्मा संसार के अंदर प्रवेश करता है तो परमात्मा ही भोक्ता माना जाएगा। आत्मा शरीर के अंदर जब प्रवेश करता है वही जीवात्मा कहलाता है, वही भोक्ता है। भोक्ता मतलब एंजॉयर। अगर कहते हो आपकी परमात्मा शरीर में प्रवेश करता है सृष्टि को बनाने के बाद, तो परमात्मा भोक्ता होगा। तो फिर जो आपकी ऋग्वेद के एक एक सौ छसठ बीस में और श्वेताश्वतर उपनिषद चार छह में जो प्रसिद्ध मंत्र है, वो जो पिप्पल का पेड़ है ना, एक पेड़ में दो पक्षी बैठे हैं और उसमें से तयोरन्य पिप्पलम स्वाद्वत्यनश्नन्य अभिचाकशिति, उनमें से एक खट्टा मीठा या स्वाद बेस्वाद फलों को खाता रहता है, दूसरा देखता रहता है। इसी बेस पर हम प्रूफ किया गया था कि प्रकृति रूपक पेड़, ये एक एनालॉजी है, उसमें दो तरह के चेतन होते हैं। एक एक चेतन जो भोगता रहता है जिसको हम जीवात्मा कहते हैं, एक संसार के अंदर रहते हुए भी निर्लेप है, डिटैच्ड है, कोई भोग सुख दुख का किसी तरह का भोग भोगता नहीं है। ये जो थ्योरी है, ये थ्योरी तो बेकार हो जाएगा, क्योंकि आप कहते हो परमात्मा भी अंदर प्रवेश करता है तो परमात्मा ही भोक्ता माना जा सकता है, आत्मा भी भोक्ता होगा, परमात्मा भी भोक्ता होगा। उन्हीं उपनिषदों में आता है, तैत्तिरीय उपनिषद दो सात, तद आत्मानं स्वयं करुत, तत् वो ब्रह्म, आत्मानं खुद को, अपने आप को, अकुरुत बनाया। परमात्मा ने अपने आप को बनाया, मतलब ये संसार परमात्मा ने खुद को बनाया। अर्थात जैसे कहा जाता है कि ब्रह्म से ही संसार बना, तो ब्रह्म ने खुद को ही संसार के रूप में कन्वर्ट किया, अर्थात ब्रह्म ही उपादान कारण है, मटेरियल कॉज है और एफिशिएंट कॉज भी है। अगर इसको माने तो क्या होगा, प्रकृति हट जाएगी। प्रकृति कौन है? भोग्य है। वो जो पेड़ का एग्जाम्पल दिया, एक पेड़ में दो पक्षी हैं, पेड़ प्रकृति है जो भोगने लायक है, एंजॉयबल है, द ऑब्जेक्ट ऑफ एंजॉयमेंट, भोगने वाला आत्मा है। परमात्मा निर्लेप या डिटैच्ड होकर सब जगह व्याप्त। ये थ्योरी कहां कहां कट रहा है। पहला कट रहा है पिछले संदर्भ में कि आत्मा परमात्मा भोगता है या परमात्मा भोगता है।
तो भोक्ताओं की प्रॉब्लम आ गया। दूसरा जो कहा कि वो उसने अपने आप को बनाया, तो यहाँ prakriti aur Brahma में से कंफ्यूजन हो गया। तो ब्रह्म खुद को अगर बनाए तो फिर प्रकृति हट गई, अगर प्रकृति हट गई तो भोग्य कौन है, ऑब्जेक्ट ऑफ एंजॉयमेंट कौन है, तो ब्रह्म खुद ही होगा, भोक्ता भी वही होगा, भोग्य भी वही होगा। अगर प्रकृति एग्जिस्ट ही नहीं करती है, परमात्मा ने खुद से संसार को बनाया, तो तो फिर परमात्मा ही भोग्य होगा। तीसरा प्रॉब्लम है, Kathopanishad में आता है, वो जो परम ब्रह्म है, यस्य ब्रह्म च क्षत्रम च उभे भवत ओदना मृत्युर्यस्य उपसेचनम। वो जो ब्रह्म है, परमात्मा, ब्राह्मण और क्षत्रिय उसके चावल हैं, अन्न है, और मौत जो है उसकी चटनी है। मतलब यहाँ भी इनडायरेक्टली ब्राह्मण क्षत्रिय, चलो वो एक हो सकते हैं रेटोरिक एक्सप्रेशन हो, पर परमात्मा भोक्ता है, एंजॉयर है, ये तो प्रूफ होता है ना। तो तीन जगह इस तरह के जो रेफरेंस कोट रेफरेंसेस कोट करता है कि परमात्मा भोक्ता के रूप में कहा गया और परमात्मा भोग्य के रूप में भी कहा गया। भोग्य कैसे? जब वो कहता है कि परमात्मा ने खुद से संसार बनाया, जब खुद ही उपादान कारण हो गया, उपादान कारण ही भोग्य होता है। तो सूत्र जो आप समझेंगे वो कह रहा है भोक्तृ आपत्ते है अविभागश्चेत स्यात् लोकवत। अगर परमात्मा को भोक्ता ऐसा मानते हो और उसके कारण से अविभाग, कोई जो डिवीजन है भोक्ता और भोग्य के बीच का जो डिस्क्रिमिनेशन है, डिस्टिंक्शन है, वो नहीं रह सकता। अगर ऐसा कहो तो गलत है। क्यों? लोकवत। इसको अगर ठीक से जानना है तो संसार के आम ऑर्डिनरी एक्सपीरियंस को देखो। ऑर्डिनरी एक्सपीरियंस में भी इसी तरह की बातें होती हैं। अगर आप उपनिषदों के कुछ कोटेशन को ला करके ये प्रूव करने की कोशिश करो कि परमात्मा भोक्ता है, एंजॉयर है, तो फिर जो डिस्टिंक्शन था, आत्मा एंजॉयर है, परमात्मा मेकर है, संसार जो है भोग्य एंजॉयबल है, ये जो डिस्टिंक्शन था ये मिट जाएगा। ऐसा अगर आपने कहा ये गलत है, क्योंकि इस तरह की रेटोरिक एक्सप्रेशन लोक संसार में आम बोलचाल में ऑर्डिनरी मैनर में भी यूज होता है और उसकी चर्चा कैसे होता है हम करेंगे, इसलिए ऐसा नहीं मानना, इनकी डिस्टिंक्शन तो रहेगा। तो क्या एग्जाम्पल थोड़ी लेते हैं। पहला लेते हैं जो उपनिषद वाक्यों के जो बताया कि परमात्मा ने संसार को रचकर उसके अंदर प्रवेश किया।
या जीवात्मा के साथ प्रवेश करके नाम रूप बनाया, ये उपनिषदों के वाक्यों को ठीक ठीक न समझना, कॉन्टेक्ट के अनुसार, संदर्भ के अनुसार न समझने की परिणाम है। इसका सिर्फ इतना भाव है, वो परमात्मा अंतर्यामी, जो अंदर रहने वाला, अंदर की चीजों को जानने वाला, और वो जगत को क्रिएट भी करता है और अंदर भी रह करके कंट्रोल भी करता है, है ना, इनर कंट्रोलर, अंतर्यामी, और वो हर वस्तु के अंदर हमेशा रहता है। तो फिर प्रवेश वाला शब्द क्यों दिया? प्रवेश वाला शब्द का परमात्मा तो पहले से भी सबके अंदर है, जहां कुछ भी नहीं वहां भी परमात्मा है, पर जब आत्मा प्रवेश करता है वो आत्मा में भी परमात्मा है। तो आत्मा वो आत्मा के साथ परमात्मा भी प्रवेश करता है। इसको ना बोलते तो भी समझ में आ जाता परमात्मा सर्वव्यापक है। बोला क्यों? बोला इसीलिए कि थोड़ा स्ट्रेस देने के लिए कि जो आप कहते हो शरीर के अंदर आत्मा है और वही शरीर का कंट्रोलर है, कहीं गलत फहमी में मत रह जाओ। आत्मा प्रवेश किया, आत्मा ही कंट्रोलर है, ये डाउट ना रहे। इसीलिए कहीं कहीं उपनिषदों ने दिया आत्मा के साथ परमात्मा भी तुम्हारे शरीर में है। तुम जब खुद को ढूंढोगे तो उसमें परमात्मा को भी ढूंढना है। तो परमात्मा की एग्जिस्टेंस को आप मिस ना कर जाओ, इसीलिए उसकी रेफरेंसेस देते हैं, न कि परमात्मा प्रवेश करता है। क्योंकि प्रवेश करने का अगर आप मान जाओगे फिर दूसरी प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा। तुम जब भी मानोगे परमात्मा कहीं प्रवेश करता है तो तुम्हारा परमात्मा में एक प्रॉब्लम क्रिएट होगा। और वो क्या प्रॉब्लम? तुम्हारा परमात्मा एकदेशी है। एकदेशी समझते हैं, लिमिटेड स्पेस में रहने वाला। फिर उसकी सर्वव्यापकता पर क्वेश्चन मार्क लग जाएगा और तुम्हें वो मंजूर नहीं होगा। तुम भी मानते हो परमात्मा सर्वव्यापक है, तो सर्वव्यापक है, प्रवेश कैसे करेगा? प्रवेश कौन करता है? जिसके लिए स्पेस कोई लिमिटेड है, ये यहाँ वो नहीं है तो वहां जाएगा। आत्मा प्रवेश कर सकता है, परमात्मा प्रवेश नहीं कर सकता क्योंकि सब जगह है। तो फिर यूज क्यों हुआ? रिटोरिक एक्सप्रेशन है, अलंकारिक प्रयोग है, वो आपकी समझ की गड़बड़ी है। दूसरी जो आशंका है प्रकृति और परमात्मा से रिलेट, रिलेटेड, तद आत्मनम स्वयं अकुरुत, उसने खुद को ही बनाया। और ये खुद को बनाने से प्रकृति की को हटाना पड़ता है और परमात्मा खुद प्रकृति के जगह उपादान कारण बन जाएगा, तो भोग्य बन जाएगा। वो भी उसको ऐसे आप समझेंगे। देखिए क्या लोक प्रचलन में।
कोई भी एंजॉयबल चीज है वो खुद अपने आप को नहीं खा सकता। जब भी कोई भोग्य होगा, ऑब्जेक्ट ऑफ भोग, एंजॉयमेंट होगा, तो वो अलग होता है और भोक्ता उससे अलग होता है। जो खाता है और जिसको खाता है दोनों अलग अलग होते हैं। सो मिनिमम दो चीजों की जरूरत होती है किसी भी एंजॉयमेंट में, कंजम्पशन में, भोग में या ज्ञान में। जिसको जान रहे हो और जानने वाला, जिसको खा रहे हो खाने वाला। अगर आप परमात्मा का यही अर्थ लोगे कि परमात्मा उपादान कारण होने से भोग्य है, तो फिर परमात्मा किसको खाता है? खुद को खाता है। वो जो श्वेताश्वेतर उपनिषद का मंत्र है उसमें एक पक्षी खाता है दूसरा नहीं खाता, वो सही है, वो नहीं खाता है। तो फिर इस तरह के यूज क्यों हुआ? अगेन ये रेटोरिक एक्सप्रेशन है। जब भी कोई चेतन करता या कॉन्शस डूअर कार्य करता है, हम कहते हैं मैं खुद से काम करूंगा, मैं अपने आप करूंगा। Means it doesn't mean that I will I will be the material cause and I will be the efficient cause to do something. परमात्मा जब कहता है कि मैं अपने आप से सृष्टि करता हूं, इसका सिर्फ इतना अर्थ है कि I am the only person who is going to make it, I don't need anyone's help. Upanishad का वहां अर्थ है परमात्मा का कोई हेल्पिंग पर्सन नहीं है, हेल्पिंग टूल की जरूरत नहीं, हेल्पिंग पर्सन की जरूरत नहीं, कोई डेप्यूटी गॉड नहीं, कोई असिस्टेंट गॉड नहीं, कोई जॉइंट गॉड नहीं, कोई सबऑर्डिनेट ऑफिसर नहीं जिसके हेल्प से परमात्मा करता है। परमात्मा is the only and only maker, उसकी किसी की सहायता नहीं। और इसका लोक प्रमाण क्या है? लोक मतलब ऑर्डिनरी एग्जाम्पल क्या है? संसार में हम देखते हैं कभी भी कोई कॉन्शस चेतन जड़ के रूप में कन्वर्ट होता हुआ कभी नहीं दिखाई देता। कोई भी अचेतन जो नॉन कॉन्शस है वो कॉन्शस होते हुए भी नहीं दिखाई देता, और कोई भी अनकॉन्शस कभी एंजॉयर नहीं होता। तो ये जो दो तीन चीजें हम देखते हैं, ईंट में कभी जीवन नहीं आता और जिसमें जो चेतन है वो कभी जड़ के रूप में कन्वर्ट नहीं होता। अगर संसार परमात्मा से ही ओरिजिनेटेड है, मतलब मटेरियल कॉज के रूप में, उपादान कारण के रूप में, तो संसार चेतन होना चाहिए।
अगर चेतन नहीं है तो फिर चेतन से अचेतन कैसे बना? और ये ऑर्डिनरी व्यवहार में भी हम कभी नहीं देखते कोई चेतन से अचेतन बनता हो, और इसकी वाइस वर्षा भी कभी ऐसा नहीं होता कोई अचेतन या अनकॉन्शियस या इनर्ट जड़ वस्तु चेतन के रूप में कन्वर्ट हो गया हो, ऐसा भी नहीं होता। तीसरा जो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, जब परमात्मा खुद अंदर घुसता है तो परमात्मा भोगता है, आत्मा भी भोगता है, तो ये दोनों में डिस्टिंक्शन क्या रहा, कहाँ रहा? जब शरीर में परमात्मा प्रवेश करता है, आत्मा भी प्रवेश करता है, तो डिस्टिंक्शन क्या रहा? शिष्य का प्रश्न है, आत्मा शरीर में है जी, परमात्मा भी है जी हाँ, तो फिर शरीर के अंदर जो है वो भोगता है, तो आत्मा भो आत्मा अगर भोगता है, परमात्मा क्यों नहीं भोगता होगा? उसको भी भोग, भोक्ता मानना चाहिए। भोक्ता मतलब एंजॉयर। तो उसके लिए ऑर्डिनरी एग्जाम्पल क्या है? जब भी कोई चीज जलता है, सपोज लकड़ी जलता है, दिया जलता है, तो उस समय वहां आकाश भी होता है। आकाश समझते हैं, जो स्पेस है, पर अग्नि सिर्फ फ्यूल को जलाता है, ईंधन को जलाता है, तेल को जलाता है, घी को जलाता है या लकड़ी को जलाता है, पर आकाश वहां तब भी निर्लिप्त होता है। निर्लिप्त समझते हैं, डिटैच्ड होता है, जबकि आकाश भी वहां है। कोई रोगी बीमार हो और उसके जो फैमिली मेंबर या फ्रेंड उसको वैद्य के पास लेकर जाते हैं और वैद्यालय में मतलब हॉस्पिटल में उसको रखते हैं, तो वैद्य यहाँ रोगी का ही चिकित्सा करता है, ट्रीटमेंट करता है, दवाई रोगी को दी जाती है। अगर शल्य चिकित्सा या सर्जरी करनी हो तो रोगी की होती है, उसके साथ बैठा हुआ जो दूसरा व्यक्ति भी हॉस्पिटल गया था उसका नहीं होता है, वो सिर्फ साथ में होता है, डिटैच्ड होता है, केयरटेकर के रूप में होता है। तो इसीलिए कोई भी दोनों साथ रहने से भोक्ता नहीं माने जा सकते। इसी तरह शरीर में आत्मा भी है, परमात्मा भी है, तो इसका अर्थ नहीं है कि दोनों भोगने वाले होते हैं। आत्मा उस बीमार के तरह है और जिसका केयर टेकर परमात्मा साथ में है, जो हॉस्पिटल में होते हुए भी उसकी इलाज नहीं होता। आत्मा उस फ्यूल के तरह है जिसको आग जलाता है, वहां परमात्मा आकाश के तरह जो होते हुए भी नहीं जलता। तो शरीर में आत्मा परमात्मा दोनों होने पर भी आत्मा ही भोगता होता है, परमात्मा नहीं। और ये सामान्य लोक व्यवहार में भी हम ये सब देखते हैं। तो इसके लिए एक और चीज जो कह के आगे चलेंगे, कुछ आचार्य लोग इसके लिए जो एग्जाम्पल देते हैं और काफी पॉपुलर एग्जाम्पल है, जैसे समुंदर में लहरें आते हैं और पानी, कुछ लोग कहते हैं लहर और पानी, जो वेव और वाटर, या उसके अंदर जो वो फेन पैदा होता है ना, क्या फोम, फोम जो पैदा होता है, वो फोम या जो वेव है वो और कुछ नहीं, पानी का ही कार्य रूप है, एक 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 मॉडिफाइड फॉर्म है। At the end of the day ये पानी है। इसी तरह ब्रह्म जो है वो उससे संसार बना है, संसार वेव की तरह है, फोम की तरह है, और परमात्मा उससे बना है। और पानी और वो जो लहरें और उसके उसके जो फोम बनते हैं, फेन बनते हैं, ये मैनिफेस्टेड फॉर्म में सुपरफिशियली भोक्ता और भोग्य की तरह होते हैं। परमात्मा खुद, परमात्मा से ही संसार बनता है, वही भोग्य के रूप में दिखता है, जब वापस चला जाता है फिर वो वो भोक्ता के रूप में रहता है। इस तरह आ, कुछ आचार्य कोशिश करते हैं ब्रह्म को संसार का उपादान कारण के रूप में प्रस्तुत करने के लिए। उसमें जो एक जो फ्लॉ पॉइंट है, जो एक कमी है, वो है पानी और पानी के बने हुए जो लहरें या जो फोम है, ये तीनों के तीनों सेम इंग्रेडिएंट के होते हैं, जड़। पानी जिस इंग्रेडिएंट का जो नेचर वाला है, फोम में भी बेसिक नेचर वही है, लहरों का भी वही है, मैनिफेस्टेड फॉर्म है पर नेचर वही है। ब्रह्म और संसार में सेम नेचर नहीं होता। ब्रह्म चेतन है, अगर ब्रह्म को पानी मानते हो तो ब्रह्म चेतन है, और अगर फोम और लहरों को संसार मानते हो तो संसार जड़ है। तो यहाँ जड़ और चेतन दो अलग अलग है, पानी और लहर और फोम में वो नहीं है। नंबर टू, भोक्ता और भोग्य का जो जो एग्जाम्पल है वो यहाँ फिट नहीं हो सकता, क्योंकि पानी भोक्ता नहीं है, पानी अपनी लहरों का या फोम का भोक्ता नहीं है। पानी जब मटेरियल कॉज है, उपादान कारण है, जिससे ये दोनों चीजें मैनिफेस्टेड हुए, फिर वापस चले गए। बिल्कुल ऐसे जैसे मिट्टी से घड़ा बनता है, घड़ा टूटने पर फिर दोबारा मिट्टी बन जाता है। गोल्ड से गोल्डन ऑर्नामेंट्स बनते हैं, उस ऑर्नामेंट को पिघला दो फिर दोबारा गोल्ड बन जाते हैं। तो इनके रिलेशनशिप उसी तरह का है। तो गोल्ड गोल्डन ऑर्नामेंट्स का भोक्ता एंजॉयर नहीं है, ऑर्नामेंट का भोक्ता एंजॉय करने वाला या मेक करने वाला हमेशा कोई चेतन ही होगा। कभी कोई गोल्ड खुद अपने आप को ऑर्नामेंट बना के अपने आप एंजॉय नहीं कर सकता। ये बेसिक डिफरेंसेस है। तदन्यत्व मारंभण शब्दादिभ्यः। सूत्रों को समझने से पहले थोड़ी बैकग्राउंड समझना जरूरी होती है। चलो, संसार जिसमें सूरज, चांद, पृथ्वी, धरती, मिट्टी, हवा, पानी, जो कुछ भी है, ये सब प्रकृति का परिणाम है। परिणाम समझते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन है या मैनिफेस्टेड फॉर्म। ये इसको एक्सेप्ट करके अपोनेंट का, शिष्य की अगली जिज्ञासा या क्यूरियोसिटी या क्वेश्चन भी आप कह सकते हैं, पूछता है। प्रश्न है, जो कार्य, कुछ चीजों को ना आप vedant क्लास में होते हैं, कुछ दिमाग में कुछ टर्मिनोलॉजी को बैठा दीजिए। कार्य मतलब जो प्रोडक्ट है, जो जैसे गोल्डन ऑर्नामेंट से घड़ा है, संसार है। कारण मतलब जिससे वो बने हैं, गोल्ड है, मिट्टी है या मूल प्रकृति है। क्वेश्चन है, क्या सूरज, चांद, धरती, मिट्टी, हवा, पानी, पत्थर आदि सृष्टि होने से पहले प्रकृति में थे, अपने उपादान कारण में थे या नहीं थे? क्या इनसे यो अलग थे या वो अभिन्न इनडिफरेंट थे? अगर वो अलग थे तो फिर प्रकृति की जरूरत ही क्या है? अगर कार्य कारण में पहले से नहीं था, देन कारण की जरूरत क्या है, इस कारण की, प्रकृति की। दूसरी प्रॉब्लम, अगर आप कहेंगे नहीं कार्य या जो प्रोडक्ट है वो कॉज में पहले से ही था, तो फिर मेकर की जरूरत क्या है? वो तो था ही था, वो अपने आप बन जाएगा। तो what is the what is the need of a maker? Indian philosophy में इस पर काफी डिस्कशन है, अलग अलग दर्शन शास्त्र अलग अलग तरह से इसको डिस्कशन करते हैं। इवन वेस्टर्न फिलोसॉफी में भी इस और साइंस में भी इसकी काफी चर्चा होती है। आप कह सकते हैं लॉ ऑफ कॉजेशन, किसी भी जो कार्य है, प्रोडक्ट है या इफेक्ट है, उसका जो कॉज है, दोनों के बीच की क्या रिलेशनशिप है। क्या कार्य कारण में कार्य होने से पहले था या नहीं था? अगर कोई कहे कार्य मतलब प्रोडक्ट प्रोडक्ट बनने से पहले अपने मटेरियल कॉज में था, इस थियरी को सत्कार्यवाद कहा जाता है। मीन्स कार्य is all was already there inside the cause, तो इसको कहते हैं सत्कार्यवाद। कार्य मतलब प्रोडक्ट, सत मतलब एग्जिस्ट करता है before it's coming to the manifested form. दूसरा है कार्य उपादान कारण में पहले से नहीं था। तीसरा लॉजिक होता है मटेरियल कॉज नामक कोई चीज होता नहीं है, बाय चांस जो एटम्स की जो कॉम्बिनेशन होता है, अणुओं का मिश्रण होता है, उसे सृष्टि बन जाती है। अगर बाई चांस है फिर तो मेकर या कर्ता या सृष्टा की जरूरत ही नहीं है। अगर कार्य कारण के अंदर पहले से था तो दोनों अभिन्न है, इंडिफरेंट है, एक दूसरे में कोई भेद नहीं है। अगर नहीं है तो दोनों डिफरेंट है। तत् अन्यत्वम, कार्य कारण के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है। कार्य और कारण में अन्यत्व, अन्यत्व कहते हैं डिफरेंसेस, न नहीं अनन्यत्व, वो एक दूसरे से इनडिफरेंट हैं। अर्थात कार्य और कारण दो अलग अलग चीजें नहीं है। This the same thing with different अवस्था, डिफरेंट स्टेट्स, कंडीशंस। अनारंभण शब्दादिभ्य, शास्त्रों में एक रेफरेंस आता है जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे अभी। आरंभण, आरंभण का अर्थ होता है आरंभ, हिंदी में भी आरंभ कहते हैं, बिगिनिंग। आरंभ आदि शब्दों का प्रयोग होने से, आरंभ मतलब ओरिजिन और बिगिनिंग होने के प्रयोग होने से भी ये सिद्ध होता है कि कार्य और कारण में अन्यता नहीं है। अन्यता मतलब डिफरेंसेस नहीं है, वो एक दूसरे से इनडिफरेंट है, मतलब सेम थिंग है, एक ही चीज है। तो एक चीज कैसे होंगे भाई? कार्य और कारण, सोना और सोने के आभूषण, मिट्टी और मिट्टी के बने घड़े, एक चीज कैसे होंगे? दोनों अलग अलग दिखते हैं। मिट्टी का घड़ा में रूप अलग है, मिट्टी का रूप अलग है। चार पांच चीजें इसमें है जो आपको जानने की ज-, ज-, जरूरत है। पहली चीज है टाइम। कार्य लेटर होता है, बाद में आता है, कारण पहले होता है। कारण और कार्य के बीच में टाइम डिफरेंस है। जब टाइम डिफरेंस होता है कनेक्शन कैसे होगा? कार्य का रूप अलग है, कारण का अलग है। मतलब मिट्टी जैसे दिखता है, मिट्टी के बने हुए घड़ा दिया ऐसे नहीं दिखते हैं। दोनों के यूज भी अलग अलग हैं। घड़े में पानी भर सकते हैं, दिए में आग जला सकते हैं।
पर मिट्टी में ना आप पानी रख सकते हो, ना आग जला सकते हो, ना बत्ती जला सकते हो। नंबर्स, दोनों में नंबर में फर्क होता है। एक कपड़ा, क्लॉथ, ड्रेस, ये सिंगुलर कहलाता है, पर इसकी जो मटेरियल कॉज है, थ्रेड, धागा, वो हजारों में होते हैं। तो कभी-कभी मटेरियल कॉज हजारों में होते हैं, उससे बना हुआ चीज एक होता है। कहीं-कहीं उससे बना हुआ चीजें सैकड़ों होते हैं, उनकी मटेरियल का सिंगुलर होता है। मतलब कार्य और कारण, कॉज एंड जो इफेक्ट है, दोनों में नंबर्स में भी फर्क होते हैं। और फाइनली अगर दोनों एक ही हैं, अगर दोनों में कोई डिफरेंसेस नहीं है, तो फिर ये परमात्मा या किसी कॉन्शस एजेंट की क्या जरूरत है, वो अपने आप बन जाएंगे। Vedant Sutra कहता है दोनों में अनन्यता है, मीन्स अन्य समझते डिफरेंट, अनन्य नॉन डिफरेंट, दोनों में अनन्यता है। कैसे अनन्यता? हर स्पेसिफिक कार्य का स्पेसिफिक कारण होता है, इसको विशेष कहते हैं। कोई भी कार्य सामान्य कारण से नहीं बनता। मिट्टी से हजारों चीजें बन सकते हैं, पर एक स्पेसिफिक चीज जो बनता है घड़ा, उस घड़े को बनाने के लिए स्पेसिफिक टाइप की चीजें, स्पेसिफिक घड़े के लिए स्पेसिफिक एलिमेंट की जरूरत होता है। अगर आप ये नहीं मानोगे कि कपड़ा बनाने के लिए धागे की जरूरत है, घड़ा बनाने के लिए मिट्टी की जरूरत है, लाइलन कपड़े बनाने के लिए लाइलन थ्रेड की जरूरत है, कॉटन कपड़े बनाने के लिए कॉटन थ्रेड की जरूरत है, पॉलिस्टर कपड़े बनाने के लिए पॉली थ्रेड की जरूरत है। अगर स्पेसिफिक कॉज में स्पेसिफिक कार्य को की एग्जिस्टेंस को नहीं मानोगे, प्रॉब्लम होगा, सब कुछ जनरलाइज हो जाएगा। मतलब आप कॉटन से भी पॉलिस्टर बना सकते हो, आप पॉलिस्टर से भी मिट्टी का घड़ा बना सकते हो, आप मिट्टी से भी टमाटो बना सकते हो, आप टमाटो से भी बैंगन बना सकते हो, आप लोहे से प्याज बना सकते हो, आप प्याज से आ, कुछ भी, क्योंकि जनरल हो गया ना। कोई स्पेसिफिक कॉज में स्पेसिफिक कार्य की एग्जिस्टेंस को नहीं मानोगे तो फिर जनरलाइज हो जाएगा। या तो दो प्रॉब्लम होंगे, या तो असत मानोगे, नॉन एग्जिस्टेंस। जब नॉन एग्जिस्टेंस से मानोगे फिर तो खरगोश का भी सिंह की पॉसिबिलिटी हो सकती है, आकाश में भी फूल खिल सकते हैं, है ना, तो घोड़ा भी उड़ सकता है।
हाथी भी तैर सकता है, इंसान भी मछली बन सकता है। मतलब वो तो फिर जो हम मूवी देखते हैं फिक्शनल मूवी, वो सारे फिक्शनल मूवी सब कुछ हो जाएगा, नो प्रॉब्लम। तो आंख भी सुन सकता है, कान भी देख सकता है, आ, हाथ भी चबा सकते हैं, कुछ भी हो सकता है ना, क्योंकि आप उसकी स्पेशलिटी को तो एक्सेप्ट करना बंद कर दिया। हर कार्य इसीलिए स्पेसिफिक है क्योंकि किसी स्पेसिफिक कारण से बना है और उस स्पेसिफिक कारण में वो गुण धर्म स्वभाव है जो उसमें रिफ्लेक्ट होता है। अगर नायलॉन की कपड़ा जैसा है, it's because of the nylon thread है। मिट्टी का घड़ा, सोने का घड़ा, लोहे का घड़ा, वो उसमें उनकी लोहा सोना मिट्टी के गुण धर्म स्वभाव उसमें आएंगे। तो असत नहीं होने पर प्रॉब्लम है। अगर आप कहोगे जनरल है, कोई स्पेसिफिक नहीं, तो भी प्रॉब्लम है, किसी से भी बने कोई फर्क नहीं पड़ता। इसीलिए ये मानना बहुत जरूरी है कि हर स्पेसिफिक कार्य का एक स्पेसिफिक कारण है। मिट्टी के घड़े, मिट्टी से बने हुए चीजों का कारण मिट्टी ही हो सकता है, सोने से बने हुए चीजों का कारण सोना ही हो सकता है। तो फिर सोने का घड़ा पहले सोने में था, बात ये नहीं है कि था या नहीं था। सोने के अंदर, गोल्ड के अंदर वो पोटेंशियल है, वो किसी भी फॉर्म में चेंज हो सकता है। वो घड़े के फॉर्म में भी, वो स्टिक के फॉर्म में भी, वो ज्वेलरी के भी फॉर्म में, वो पोटेंशियल वो गोल्ड में था। अगर उसमें वो पोटेंशियल नहीं होगा, दुनिया में कोई भी शक्ति गोल्ड से वो चीज बना नहीं सकता। जैसे मिट्टी से आप कभी पानी नहीं बना सकते हो, पानी से पनीर नहीं बना सकते हो, दूध से लोहा नहीं बना सकते हो, दूध से आप पनीर बना सकते हो, घी बना सकते हो, दही बना, कोई भी आप, हो सकता है आज तक कुछ नहीं बनाया, कल और भी कोई चीज बना दो। वो तो ह्यूमन बीइंग की ज्ञान पर डिपेंड करता है, उसको कितना पता है कि कौन से वस्तु में कितने चीजें बनने की पोटेंशियल है। जैसे जैसे पता लगता है तो हम नई नई चीजें बनाते हैं, पर जिसके अंदर वो है ही नहीं, आप कुछ भी करके बना नहीं सकते। ये क्या मैसेज देता है कि हर कार्य पोटेंशियली पोटेंशियली किसी अपने स्पेसिफिक कॉज के अंदर एग्जिस्ट करता है। उसका दूसरा भाव क्या है? कार्य और कारण डिफरेंट नहीं है, एक ही चीज है। तो डिफरेंट क्यों दिखते हैं? जब डिफरेंट स्टेट्स होते हैं, अवस्था बदल जाती है तो उसको परिणाम कहते हैं। वस्तु नहीं बदलता।
मिट्टी की अवस्था, उसकी स्टेट बदल जाती है। और ध्यान रखिए, मिट्टी से घड़ा के रूप में मिट्टी को कन्वर्ट होने में वो ऐसा नहीं कि डायरेक्ट कन्वर्ट हो गया। हर पल जो पॉटर है, कुम्हार है, वो हर पल उसके अंदर अवस्थाओं को बदलता रहता है। पहले मिट्टी में पानी डाल के उसको सेमी लिक्विड बनाता है, उसको फिर मथता है तो उसकी फॉर्म बदल जाता है। मथने के बाद उसको वो जो उसकी जो वो जो डंडा है, पॉटर की डंडा जिसके अंदर वो घुमाता है चक्का, चक्के के अंदर घूमता है तो हर सेकेंड हर मोमेंट कुछ तो ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन होता है जो ह्यूमन आई को दिखता नहीं, क्योंकि अंदर अंदर चेंज हो जाए, ऊपर से हम तभी दिखता है जब कोई ग्रॉस लेवल पर हो। तो हर मोमेंट उसके अंदर अवस्थाओं में बदलाव होता रहता है, पर मिट्टी सेम है। फिर उसको बनाते समय वो कभी घड़े का आकार दे दिया तो आपके तो घड़ा है, ग्लास का आकार दे दिया कि तो मिट्टी का ग्लास है, कटोरी का आकार दे दिया आपके तो मिट्टी का कटोरी है, दिया का आकार दे दिया आपके तो मिट्टी की मिट्टी के दिया है। तो ये सब क्या है? मिट्टी के अलग अलग अवस्थाएं हैं। बिल्कुल वैसे जैसे हमारी जवानी आती है, बुढ़ापा आती है, बचपन आता है, टीन एज आता है, न्यूबर्न बेबी रूप आता है, ये हमारी अवस्थाएं हैं, पर शरीर तो सेम है, वही एक मटेरियल चीजों से वो बनता है। तो कार्य कारण का मैनिफेस्टेड फॉर्म है, प्रकट रूप है। और जब वो कार्य दोबारा वापस शटल फॉर्म में जाते रहते हैं, अगेन वो चेंज होते जाते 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 हैं, फिर जब वो पूरी तरह मिट्टी बन जाते हैं तो घड़े घड़ा अप्रकट हो जाता है, इनविजिबल हो जाता है, अनमैनिफेस्टेड हो जाता है। तो क्या घड़ा और मिट्टी अलग अलग है? नहीं, इनडिफरेंट हैं। तो फिर ये अलग अलग दिखते क्यों है? क्योंकि इनकी अवस्थाएं अलग अलग हैं। जो उन्होंने कहा कि आरंभ आदि, आरंभण शब्दादिभ्य, आरंभ आदि शब्दों से भी ये प्रमाणित होता है कि दोनों में अनन्यता, इनडिफरेंस है, इनडिफरेंट है। आरंभ आदि, आरंभ कहते हैं बिगिनिंग। तो एक वो मंत्र आता है छांदोग्य उपनिषद का छह एक चार, यथा सौम्य एकेन मृत्पिंडेन सर्वं मृण्मयं विज्ञातं स्यात् वाचारंभणं विकारो नामधेयं मृत्तिका इत्येव सत्यम। एक ही मृत पिंड से मिट्टी के ढेले से अलग अलग तरह के मिट्टी के चीजें बनते हैं और मिट्टी के बन मिट्टी के चीजें बनने के बाद अलग अलग नाम और रूप से जाने जाते हैं, वाणी के द्वारा अलग अलग नाम से बोले जाते हैं और आंखों के द्वारा अलग अलग रूप उनकी दिखाई देता है। ये सब उसके मिट्टी के विकार हैं। विकार मतलब मॉडिफिकेशन। इसी तरह ये संसार की जो वेरिएशंस, वेराइटी आप देखते हैं, ये उसी समा एक ही मिट्टी मूल प्रकृति के अलग अलग फॉर्म में आते हैं। और जब कोई संसार विकृति में मॉडिफाइड हो जाता है, उसकी दो चीजें आती हैं, क्या? नाम और रूप। एक फॉर्म ले लेता है, घड़ा का रूप में फॉर्म बना, दैट इज रूप। नाम, उसका एक नाम बन जाता है, एक वर्ड होता है। वाचा आरंभणम, वाणी से उसको बोलने हम लग जाते हैं। अभी तक हम नहीं कह रहे थे कि नेकलेस है, हम तो कहते थे सोना है। उसका एक रूप, एक प्रॉपर डिजाइन बन गया, वो उसका रूप है। फिर उसको हम बोलने लगे ये नेकलेस है। फिर और एक डिजाइन बन गया, वो डिजाइन ये ये वस्तु है। फिर हमने उसका नाम दे दिया, वस्तु जो है रूप है जो आंखों से दिखाई देता है। फिर हमने उसको एक नाम दे दिया कि ये ईयर रिंग है। जरूरी नहीं रूप का मतलब आंखों से देखा जाए, मतलब कान से भी, पंच पंचेंद्रियों के द्वारा ग्रहणीय है। इसी तरह और ये जो हमारे शास्त्रों में है, आरंभ होता है। आरंभ मतलब उसकी बिगिनिंग होती है। हर वो कार्य का एक बिगिनिंग पॉइंट होता है और जहां बिगिनिंग पॉइंट है फिर एंड पॉइंट भी होता है। बृहदारण्यक उपनिषद में एक चार सात में है, तद्धेदम तर्हि अव्याकृतमासीत् तन्नाम रूपाभ्यामेव व्याक्रियत। सर्ग काल से पहले, सर्ग कहते हैं सृष्टि, क्रिएशन से पहले परमात्मा ने उस अव्याकृत, व्याकृति, व्याकृत मतलब मैनिफेस्टेड फॉर्म, जिसका फॉर्म नहीं है, वो फॉर्मलेस अनमैनिफेस्टेड प्रकृति को व्याकृत किया, मैनिफेस्टेड किया। व्याकृत को ऐसे समझिए, दूध को दही बनाया, उसके अंदर चेंज लाए तो दही क्या है? विकृति है। पनीर क्या है? विकृति है। और दूध क्या है? अव्याकृत है, without any modification, original form में। तो ओरिजिनल फॉर्म वाले प्रकृति से परमात्मा ने अव्याकृत से व्याकृत करके नाम रूपों से उसको जोड़ा। Then he connect with that व्याकृत रूप, उसका एक फॉर्मेश फॉर्म बना और शब्दों से उसका एक नाम बना।
तो इसका भाव क्या हुआ कि कार्य और कारण दो अलग-अलग चीजें नहीं है, कार्य और कारण एक ही चीज है। कार्य की पोटेंशियल कारण में होता है, रूप होता नहीं, पोटेंशियल होता है, और दोनों एक ही हैं। फर्क क्यों दिखता है? Because of different type of अवस्था, उनकी कंडीशंस अलग हो जाने से, उनकी स्टेट अलग होने जाने से तो अलग-अलग दिखते हैं या लगते हैं, एक्चुअली वो एक ही हैं।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।